बनारस की श्री काशिव इश्वनाग कॉलीडोर के तरज पर अब आयोध्या में श्री रामजन हुभूमी कॉलीडोर बनेगा इसका एलान मंगलवार को कैबिनेट मीटिंग के बाद योगी सरकार ने किया आपको बता दे कि ये कॉलीडोर रामजन हुभूमी के मुख्य मार्ग से हनुमान गड़ी तक बनेगा तो वहीं पूरा मार्ग चौड़ा किया जाएगा इसके साथ ही दुकानों को यहां से सिफ्ट किया जाएगा आपको बता दे कि कॉलीडोर बनने के बाद यहां वी देशों से कई टूरिस्ट आएगे सरकार इसको अर्थ विवस्था और रोजगार से जोड़ कर देख रही है इसलिए प्रात्मिक्ता पर इस प्रस्ताव को पास किया गया है कैविनेट की मंजूरी मिलने के बाद इस पर काम सुरू किया जाएगा योगी कैविनेट मीटिंग में कुल तेरा वड़े प्रस्तावों पर मोहर लगी है व्यूरे रिपोर्ट आई पिन